आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में bihar deled entrance exam counselling से संबंधित महत्वपूर्ण तिथियां के ऊपर बात करेंगे, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों का दिक्कत आ रही है अभी भी। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ आप सभी लोगों को बता दूं कि जिन बच्चों ने अभी तक जो है कॉलेज को सही तरीके से अरेंज नहीं किया है, उनके लिए आज लास्ट डेट है। वे अपने कॉलेज को सही तरीके से अरेंज कर सकते हैं, कॉलेज को चेंज कर सकते हैं। आज आपका अंतिम दिन है। साथ ही उन बच्चों के लिए बात करें जिनका काउंसलिंग छूट गया, तो मैं आपको बता दूं कि आपकी काउंसलिंग के लिए टोटल 10 दिन दिए गए थे। अब उतने दिनों से आप क्या कर रहे थे वो आपकी गलती है। ऐसे मैं आपको बता दूं कि सारी अपडेट आपको बताई गई थी काउंसलिंग से लेकर, बहुत सारे बच्चों ने काउंसलिंग किया ही नहीं है। इतने सारे वीडियो बने, इतने सारे जानकारी आप सभी लोगों को दी गई काउंसलिंग से रिलेटेड, 2 तारीख तक थे तो नहीं हो पाई। और बहुत सारे बच्चों को जो है साइट प्रॉब्लम होने की वजह से काउंसलिंग नहीं हो पाया, उनका पेमेंट कट गया लेकिन काउंसलिंग नहीं हो पाया। तो आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि सेकेंड जब काउंसलिंग प्रक्रिया चालू होगी तो वो केवल जो है फर्स्ट काउंसलिंग वाले बच्चों को ही एडिट करने का ऑप्शन या चेंज करने का ऑप्शन दिया जाएगा। लेकिन प्रयास जारी है ताकि सभी बच्चों को फिर से काउंसलिंग का एक बार मौका दिया जाए जिन बच्चों का छूट गया है, चाहे वो पेमेंट इशू प्रॉब्लम की सबसे वजह ज़्यादा जो है बच्चों का छूटा है। सबसे ज़्यादा जो है पेमेंट प्रॉब्लम इशू से बहुत सारे बच्चों ने अपना काउंसलिंग पूर्ण नहीं कर पाया और कुछ गलतियां जो है हमारी तरफ से भी हुई है और कुछ गलतियां बच्चों की तरफ से भी हुई है, समझ रहा हूँ। तो देखिए, बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था कि सर फर्स्ट लिस्ट जो है कब आएगी। तो आप सभी लोगों को मैं बता दूं कि आप सभी लोगों को महत्वपूर्ण तिथियां तो जानकारी होगा ही। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कार्य, यहाँ पर तिथि और यहाँ पर अभिव्यक्ति दिया हुआ है। पहला जो है आवेदन की तिथि जो है आपका 21 अक्टूबर से लेकर 28 अक्टूबर था, लेकिन साइट सही वजह से काम नहीं करने की वजह से आपका ये डेट जो है चेंज करके जो है कब तक किया गया, यह 2 अक्टूबर तक कर दिया गया काउंसलिंग के लिए। और आपका जो है 5 अक्टूबर तक क्या है, सॉरी 2 नवंबर तक किया गया, यहाँ पर 2 नवंबर तक किया गया और 5 नवंबर तक, मतलब कि आज जो है अभी भी आप कर सकते हैं, कॉलेज को चेंज कर सकते हैं। अगर आपको कॉलेज में दिक्कत है तो कॉलेज को चेंज कर सकते हैं। काउंसलिंग अभी बंद हो चुकी है, बहुत सारे बच्चों का नहीं हुआ है, मैं मानता हूँ दिक्कत है इसमें, साइट की भी प्रॉब्लम है और आपकी भी गलती है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए, प्रथम चयन सूची जारी होने की तिथि जो है कब है, 9 नवंबर 2022, मतलब कि प्रथम सूची जो है आपका 9 नवंबर को जारी होगी। कब होगी? 9 नवंबर को जारी होगी। और याद रखिएगा 9 नवंबर सबसे महत्वपूर्ण दिवस है। क्यों? क्योंकि इस दिन जो है आपका फर्स्ट लिस्ट जो है जारी होगा, फर्स्ट लिस्ट जारी होगा, समझ गए। दिक्कत होगी तो एक दो दिन बढ़ सकता है, लेकिन नहीं, ये जो है आपका इसी दिन जारी होगा। 9 अक्टूबर को 9 नवंबर को जारी होगा, समझ जाइएगा। फर्स्ट लिस्ट कब आ रही है तो आपका 9 नवंबर को आ रही है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम था यही कि कब लिस्ट आएगी, तो 9 नवंबर को जारी होगी फर्स्ट लिस्ट, समझ गए। अगला देखिए, अगला हम बात कर ले यहाँ पर कि नामांकन की अवधि क्या है, तो 10 तारीख से लेकर 16 नवंबर तक है, समझ गए। 10 तारीख से लेकर 16 नवंबर तक जो है नामांकन होगी। फिर यहाँ पर देखिए कि 17 नवंबर को जो है प्रशिक्षण संस्थान द्वारा जो है पोर्टल पर लॉगिन कर अंतिम रूप से सीट जो है उद्धत किया जाएगा, मतलब कि बताया जाएगा कितना सीट जो है खाली है कि नहीं है। अगर बच्चों को जो है स्लाइड अप करना है, अगर मनपसंद कॉलेज नहीं मिलता है तो स्लाइड अप करना चाहते हैं तो वो 10 तारीख से लेकर 16 तक जो है स्लाइड अप कर सकते हैं। फिर उनको जो है सेकंड काउंसलिंग में कॉलेज आवंटित किया जाएगा, समझ गए। अब यहाँ देखिए, जिन विद्यार्थियों को चयन प्रथम चयन सूची में कहीं भी नहीं होता है, जिनके लिए नया विकल्प भरने अथवा पूर्व के विकल्प में परिवर्तन करने की अवधि है। देखिए, जिन अभ्यर्थियों का प्रथम चयन में सूची नहीं मिलता है, मतलब प्रथम सूची में जो है उनका नामांकन नहीं होता है, तो उन्हें जो है 2 दिन का समय दिया जाएगा, 17 और 18। वो चाहेंगे तो अपने विकल्प को जो है चेंज कर सकते हैं, समझ गए, कॉलेज को चेंज कर सकते हैं। आगे हम बात कर ले तो यहाँ देखिए, द्वितीय सूची मतलब कि दूसरा सूची जो है आपका 23 नवंबर को जारी होगा। 23 नवंबर को जो आपका 23 नवंबर है उस दिन जो है आपका सेकंड लिस्ट आएगा, समझ गए। और इसका एडमिशन जो होगा 24 और 25 को ही होगा। द्वितीय सूची के आधार पर एडमिशन आपका 24 नवंबर से लेकर 25 नवंबर तक का ही होगा, समझ गए। और तृतीय सूची जो है आपका 28 नवंबर, 28 नवंबर को जो है आपका तृतीय सूची जारी होगा। और बाकी आपका जो इसका एडमिशन होगा वो 29 और 30 से जो है आपका एडमिशन होगा। और फिर आपका दिसंबर फर्स्ट वीक में जो है आपका क्लास स्टार्ट हो जाएगी। तो सबसे बड़ी अपडेट यही है कि ये सब आपके सभी डेट है जो कि आप देख लें। फर्स्ट लिस्ट की बात की जा रही है क्योंकि अभी काउंसलिंग कंप्लीट हो गया है, तो फर्स्ट लिस्ट जो है आपका 9 नवंबर 2022 को आ रहा है, समझ जाइए। 9 नवंबर 2022 को हाफ टाइम मतलब 12 बजे के बाद इशू हो जाएंगे। तो सबसे बड़ी अपडेट यही है। तो जिन बच्चों को पास मतलब जो भी अगर डॉक्यूमेंट नहीं है वो डॉक्यूमेंट का उपाय कर ले, ताकि आपके काउंसलिंग नज़दीक आ चुके हैं। काउंसलिंग तो हो ही गए हैं, अब आपकी लिस्ट भी आनी चाहिए क्योंकि आपके 4 दिन बाद जो है आपकी लिस्ट आ रहे हैं। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको समझ में आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।